नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. देखिए, आपको बताता हूँ रेवाड़ी में बड़ी खबर, रेवाड़ी के सरकारी हॉस्पिटल में लगी ज़बरदस्त भीड़। तो देखिए, आपको बताता हूँ रेवाड़ी के सरकारी हॉस्पिटल में क्यों लगी भीड़ और डॉक्टर क्यों नहीं कर रहे थे इलाज। तो पूरी खबर सुनिए। Haryana civil medical service association की प्रदेश इकाई के आह्वान पर सोमवार को, मतलब कल के दिन, सरकारी चिकित्सक दो घंटे की कलम छोड़ सांकेतिक हड़ताल पर रहे। यह हड़ताल जिले की सिविल हॉस्पिटल के साथ साथ सीएचसी और पीएचसी में भी रही। चिकित्सकों ने सिविल अस्पताल में एकत्रित होकर मांगे नहीं मानने को लेकर सरकार के खिलाफ रोष भी जताया। ओपीडी सुबह आठ बजे शुरू हो जाती, कुछ देर चिकित्सकों ने ओपीडी देखी, लेकिन नौ बजे से ग्यारह बजे तक चिकित्सक हड़ताल पर चले गए। इसके कारण मरीजों को परेशानी का सामना करना पड़ा। ओपीडी पर्ची काउंटर पर भी लंबी कतार लग गई थी। बहुत से ऐसे मरीज हैं जो चिकित्सक न होने से या तो घर चले गए या फिर किसी और हॉस्पिटल में जाकर अपना उपचार कराया। सिविल हॉस्पिटल में सुबह जिनकी पर्ची कट गई, वे पर्चा लिए चिकित्सक को इधर उधर ढूंढते रहे। बाद में पता चला कि चिकित्सक हड़ताल पर है और ग्यारह बजे के बाद ही ओपीडी देखेंगे। ऐसे में मरीजों के पास इंतजार करने के अलावा कोई रास्ता नहीं रहा, तो इसके कारण काफ़ी भीड़ लग गई थी कल हॉस्पिटल में। आप सभी को पता है कि देखिए, दो घंटे अगर काम नहीं होगा तो कितने ज़्यादा लोग इकट्ठे हो जाते हैं। हालांकि इस दौरान जो गायनो, ब्लड बैंक और इमरजेंसी सेवाएं जारी रही। इधर धरने पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पूर्व मंत्री कैप्टन अजय सिंह यादव ने भी पहुंचकर संबोधित किया। इसके बाद अगली बड़ी, इसके बाद देखिए पूरी ये बता देता हूँ आपको कि ये हड़ताल क्यों की गई है। तो देखिए, जिला प्रधान ने बताया, जो भी वहाँ पर लोग थे उन्होंने सबने बताया कि सरकार और H C M S S association के बीच आपसी समझौते के बाद डॉक्टरों ने छः महीने का अपना आंदोलन टाल दिया था। अब सरकार ने वादे के मुताबिक किसी भी मुद्दे का समाधान नहीं किया है। उन्होंने कहा कि चार महत्वपूर्ण मुद्दों में से एक मुद्दा विशेषज्ञ कैडर और पीजी कोर्स बांट कटौती, बांड जो बॉन्ड वगैरह था उसके कटौती के लेकर था, ये काम भी नहीं हुआ। दूसरा मुद्दा सेवा में संशोधन, एसएमओ की सीधी भर्ती को रोकने के नियम और एसीपी का प्रावधान, केंद्र सरकार के डॉक्टरों बराबर भत्ते वगैरह कई ऐसे थे जिनका ये डॉक्टर कह रहे कि ये करने चाहिए, लेकिन सरकार नहीं कर रही, तो इस कारण इन्होंने हड़ताल की थी। तो देखिए, हड़ताल डॉक्टरों ने की थी, इससे लोगों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा, क्योंकि आप सभी को पता है कि देखिए ऐसे मौसम हो रहा है कि बीमार बीमार भी लोग ज़्यादा हो रहे हैं और इसके चलते अगर ऐसी जो हमें देखने को मिलेगी कि जहाँ पर डॉक्टर हड़ताल पर होंगे तो लोगों को काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा। तो हम तो यही चाहते हैं कि सरकार और जो भी डॉक्टर है इन सब में आपसी सहमति हो और जो भी इनके जो भी ये चाहते हैं उनके बीच में एक बार बातचीत अच्छी तरह हो जाए और जो भी कदम उठाने हो सरकार वो उठाए, जो भी सही कदम वो सरकार उठाए। और रेवाड़ी की पल पल की खबरें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद।